नमस्कार साथियों, पिछले दो तीन सीजन से लगातार जो भगवान है, जो इंद्रदेव है, वो मेहरबान नहीं है किसानों पर। शुरू के समय धान में रोपाई के समय ऐसा होता है कि बारिश नहीं होती और लेट होती है। अगली बार भी ऐसा हुआ था संभवतः, और इस बार काफ़ी ज़्यादा मात्रा में ऐसा हो रहा है। तकरीबन तकरीबन आज तेईस या बाईस जुलाई है, उसके बाद भी बारिश नदारद दिख रही है। आपको ये सामने खेत दिख रहे होंगे, दूर दूर तक कहीं धान की रोपाई नहीं हुई है। और सिंचाई फ्री यानी माफ़ होने के कारण लगातार सरकार भी सिंचाई की तरफ ध्यान नहीं देती है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, जो ये सूखा ज़िले जो घोषित करते हैं, अगली बार भी घोषित किया गया था, लेकिन वो काफ़ी लेट, और इस बार भी देखिए धान की जो रोपाई है वो लेट हो चुकी है। तमाम जितने भी एरिए हैं कहीं भी आपको धान लगे हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं। तो सरकार से विनम्र गुजारिश है कि जो ये सूखेग्रस्त ज़िले घोषित करते हैं उनमें अभी त्वरित कार्रवाई की जाए, क्योंकि देखिए अभी क्या है, सबकी बेहन तैयार है और सब अपनी धान की रोपाई कर सकते हैं अगर सरकार नहर दे दे का, कायदे से। क्योंकि देखिए कई ज़िलों पर ऐसे हैं, कई दूर दराज के इलाकों में जहां पानी की स्थिति सामान्य है और वहां बाढ़ जैसे हालात हैं, तो वहां से पानी जो है ना, हमारे जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर साहब हैं वो थोड़ा सा समझे। जौनपुर ज़िले की अगले साल भी सूखे ग्रसित हुआ था, और ख़ास बात यह है सूखे जिला घोषित होने के बाद जो मिडिल क्लास किसान हैं, जो खास करके सच में किसानी से हैसियत रखते हैं और किसानी करते हैं, उनको कोई भी राहत और फंड मिलता भी नहीं है। ये हकीकत है। मैं ऐसे तमाम किसानों से आपको मिला दूंगा जो कोई भी फंड या कोई भी जो मुख्यमंत्री राहत कोष से आते हैं वो कोई कुछ भी उनको मिलता नहीं है। और दूसरी बात यह है कि अभी भी अगर नहर आती है और चीज़ें बन जाती हैं यहाँ से, तो यहाँ से जो किसान लोग हैं वो अपनी रोपाई कर सकते हैं, बिकॉज़ अभी बहुत सबकी बेहन तैयार है। और अगर एक बार रोपाई हो जाती है, बाद में इंद्रदेव लेट मेहरबान होते हैं, तो धान की जो फसलें हैं वो भी तैयार हो सकती हैं। तो जो मेरी विनम्र गुजारिश है, जो अभी भी यहाँ जिला कलेक्टर हैं और जो तमाम सरकारी यहाँ पर कर्मचारी महोदय हैं, अगर वो सिंचाई के प्रति ध्यान देते हैं तो अभी भी जो क्षेत्र है पूरी तरीके से सूखाग्रस्त हो चुका है, उसमें थोड़ा तो सुधार हो सकता है। और दूसरी बात यह है कि खास बात, केवल सड़क परिवहन मंत्रालय एक ऐसा मंत्रालय है भाजपा सरकार में जो पूरी तरीके से एक्टिव है। बाकी चाहे सिंचाई विभाग हो चाहे कोई भी विभाग हो, वो सिर्फ कागजों में ही दुरुस्त है, ज़मीनी स्तर पर हालत पूरी तरीके से डामाडोल है। और तीसरी बात यह है कि जो ज़िले घोषित किए जाते हैं, जैसे अभी इस समय मैं जौनपुर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता हूँ, जौनपुर डिस्ट्रिक्ट के साथ साथ आजमगढ़, उससे सटे हुए तमाम ज़िलों में लगभग सूखाग्रस्त स्थिति हो गई है। और तमाम ऐसे जगह हैं, तमाम ऐसे क्षेत्र हैं जहां पानी पीने की बहुत बड़ी किल्लत हो रही है। ऐसे में लगातार जो किसान है वो मोटर जो होती हैं उनके थ्रू अपने खेतों की जो है वो भराई या सिंचाई कर रहे हैं। लेकिन इससे भी एक बहुत दयनीय हालत पैदा हो रही है अगर बारिश नहीं हुई तो, क्योंकि लगातार पानी पीने की जो किल्लतें हैं वो बढ़ती जा रही हैं। तमाम ऐसे इलाके हैं जहां पानी पूरी तरीके से ज़मीन छोड़ता चला जा रहा है। तो ये भी एक अपने आप में चिंता का विषय है। सरकार थोड़ा सा एक्टिव हो इस विषय में, खास करके उस दिशा में जहाँ पानी कम मात्रा में है और लगातार किसान मड़ाई रोपाई के लिए अपने एक्टिव हैं मोटरों के द्वारा। तो सरकार को कहीं ना कहीं नहर के बारे में ध्यान देना चाहिए और साथ ही साथ जो मिडल वर्ग के किसान हैं, जो वास्तव में जिनका मुख्य स्रोत किसानी ही है, उनके ऊपर विशेष ध्यान दे करके किसी भी हाल में सरकार कोई एक ऐसा लगातार ज़मीनी स्तर पर अपने कर्मचारियों को भेजे और वहाँ की हालत देखे, क्योंकि अब जो है ना हालत दयनीय होती चली जा रही है दिन पर दिन। नमस्कार, इस विषय में मैं आपको बताऊं कि एक बहुत बड़ा सुझाव जो है वो लेकर मैं आने वाला हूं आप सभी के बीच। थोड़ा सा इस वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आपको पसंद आया है तो शेयर और सब्सक्राइब भी कीजिए। नमस्कार।